एक जंगल में शेर महाराज थे जो बहुत बूढ़े हो चुके थे। एक दिन उनके दोनों बच्चों में लड़ाई हो रही थी, जिनका नाम टोलू और मोलू था। टोलू कहता है, अरे चल तू चुप कर ले, बहुत बोल लिया। मोलू कहता है, अरे तू चुप कर, जब से देख रहा हूँ बोले ही जा रहा है, आलसी कहीं का। एक शिकार तो ठीक से होता नहीं तुझसे, डरपोक कहीं का। अब टोलू को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो मोलू से बोलता है, तू आलसी तेरा बाप आलसी। तभी बूढ़ा शेर बोलता है, क्या बोला, मैं आलसी? तभी टोलू बोलता है, अरे अरे नहीं महाराज, मैं वो तो मैं वो तो ऐसे ही बोल रहा था। अब माना कि आप थोड़े बूढ़े हो गए हो। तभी शेर कहता है, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, पर अब भी मुझ पे तुमसे ज़्यादा ताकत है और तुमसे ज़्यादा दिमाग भी। मोलू कहता है, अरे पिताजी आप भी ना कभी तो सोचकर बोल लिया करो, इन बूढ़ी हड्डियों में तो अब वो बात ही नहीं रही। मुझे तो लगता है अब आपके पूरे दांत भी नहीं रहे। शेर कहता है, अच्छा तो ठीक है, फिर आज पता चल जाएगा कि कौन कितना ताकतवर है और किसके पास कितना दिमाग है। तो ठीक है, चलो, वो जो आदमी दिख रहा है ना, वो रोज जंगल में आकर लकड़ियाँ काट कर ले जाता है। अगर वो अपने आप तुम लोगों के पास आ गया तो मैं इस जंगल का राजा तुम लोगों को बना दूंगा, ठीक है? टोलू बोलता है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, अभी मैं उस आदमी को बुलाता हूँ। अरे ओ भाई जरा सुनो तो, इधर आओ, देखो इधर बहुत सारा मांस रखा है, वो भी ताज़ा ताज़ा, आओ आओ देखो जरा, मिलकर खाएंगे। वो आदमी गुस्से से देखता है और बोलता है, अरे ओ चल भाग यहाँ से, किसी और को बेवकूफ़ बनाना, ये मांस तो ताज़ा भी नहीं है और मुझे खिलाएगा। खुद को तो देख कितनी लार टपक रही है और मेरे साथ मिल बांट के खाएगा, चल जा यहाँ से। मोलू कहता है, लो लगा लिया दिमाग, आ गया वो आदमी तुम्हारे पास, अब देखना मेरा आइडिया कैसे वो आदमी दौड़ता हुआ आएगा। अरे ओ भाई, भाई जरा इधर आओ तो, मेरे पास देखो, यहाँ पेड़ पर कितने सारे आम लगे हैं, वो भी बहुत मीठे, आओ जरा मदद कर दो तो।
वो आदमी फिर गुस्से से मोलू की तरफ देखता है और बोलता है, आम लगे हैं पेड़ पर? अरे वो बुद्धू समझा है क्या? ठंडी में कौन से आम लगते हैं? कौन सा पेड़ आम देता है? आम लगे हैं, चल भाग यहाँ से, काम करने दे मुझे अपना। फिर वह बूढ़ा शेर हंसने लगता है। मोलू बोलता है, अरे मेरे पिताजी हंसो मत, अब आपकी बारी है। फिर शेर उस आदमी से बोलता है, अरे ओ भाई, तुम रात दिन पेड़ की लकड़ियां काटते रहते हो और इसे बाजार में जाकर बेचते हो और तुमको उतनी आमदनी भी नहीं होती होगी। देखो, मेरे पास एक जादुई लकड़ी है जो मेरे कुछ काम की तो है नहीं, तुम्हारे ही काम की है शायद। इससे इस्तेमाल करके तुम बहुत सारी लकड़ियां और काट सकते हो। ये जैसा तुम्हें ठीक लगे इस जादुई लकड़ी के साथ कर लेना, तुम्हें कोई मेहनत भी नहीं लगेगी और आमदनी भी अच्छी होगी। शेर की बात सुनकर आदमी सोचने लगता है कि हाँ, ये शेर सच बोल रहा है, मुझे जाकर वो कुल्हाड़ी ले ही लेनी चाहिए। वैसे भी ये बूढ़ा शेर से क्या डरना। और फिर वो आदमी लालच में आकर उस शेर के पास चला जाता है। जैसे ही वह आदमी शेर के पास जाता है, शेर उस पर झपट्टा मार लेता है और आदमी को वहीं मार डालता है। और इससे वह साबित कर देता है कि शेर भले बूढ़ा हो गया पर उसकी हड्डियों में अभी भी जान है।